सभी का स्वागत इस वीडियो में। अपनी दिनचर्या के बारे में कुछ बताइए, ऐसा मुझसे कभी-कभी पूछा जाता है। तो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसी चीज़ें शेयर करूंगा जिससे जिन चीज़ों को मैं फॉलो करने की कोशिश करता हूं अपनी लाइफ में, उन चीज़ों को इंक्लूड करने की कोशिश मैं करता हूं। कुछ रूल्स हैं जिनको मैं फॉलो करने की कोशिश करता हूँ। सभी रूल्स को फॉलो करना पॉसिबल नहीं भी हो पाता, लेकिन उनकी तरफ थोड़ा सा ध्यान रहे, उनका उनका थोड़ा सा हम ध्यान रखें, जितना पॉसिबल हो उतना उनको हम लोग फॉलो करें, तो हमारी लाइफ जो है वो थोड़ी सी और अच्छी होती जाती है। तो मैंने इन चीज़ों को और काफ़ी दूसरी चीज़ों को भी फॉलो किया है और मेरा अपना ही एक्सपीरियंस है कि मेरी लाइफ इम्प्रूव हुई है उससे। कुछ आम छोटी-छोटी बातें, कोई ऐसी कोई बहुत भारी बातें नहीं है। <clears throat> तो एक लिस्ट मैंने बना रखी है जिसको मैं बोलता हूँ 21 गोल्डन रूल्स। ऐसा नहीं कि मैं खाली उनको फॉलो करता हूँ, लेकिन वो बहुत अच्छी चीज़ है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। उसमें कुछ ऐसी बातें हैं, जैसे एक उसमें रूल है कि be active always, be active always. तो जब हम इसको समझने की कोशिश करते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि जो मैं मैंने मैंने जो इसका मतलब समझा वो ये होता है कि एक तो क्रिएटिविटी और लर्निंग, ये दो चीज़ें मैं कभी नहीं छोड़ता। पूरे दिन में as a artist, as an artist, जब तक हम कुछ क्रिएट ना कर लें, चाहे गाना बनाएं, चाहे गाना लिखें, चाहे गाना गाएं, चाहे कुछ वीडियो बनाएं, चाहे कुछ रिकॉर्ड करें, जैसे मैं अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो क्रिएटिव साइड में कुछ काम ज़रूर करना है पूरे दिन में, और लर्निंग, कुछ ना कुछ ज़रूर सीखना है। अब लर्निंग में चाहे reading ले लो, चाहे कोई लेक्चर यूट्यूब पे सुनना है या कोई सॉन्ग प्रिपेयर करना है, तो क्रिएटिंग यानी हमने कुछ क्रिएट किया दूसरे के लिए या अपने लिए ही, और दूसरा हमने आ, कुछ सीखा। इसको मैं बोलता हूँ बी एक्टिव ऑलवेज। भले ही उस सीखने में भले ही आपने बैडमिंटन जाके खेल लिया, कोई नई आ, उसमें कोई नई ट्रिक सीख ली, या आपने कोई हेल्थ से रिलेटेड कोई काम सीख लिया, या कुछ ऐसा जो कि लर्न, जिससे आप जब रात को आप सोएं तो आप थोड़ा सोचें कि मैंने आज ये क्रिएट किया और मैंने आज ये सीखा। जब इसकी आदत हमें पड़ जाती है तो आपको मतलब रात को सोते टाइम आपको बड़ा सेटिस्फैक्शन फील होता है कि मैंने आज ये चीज़ किया, ये अच्छा काम मैंने किया है इससे, और मैंने यहाँ से ये सीखा है। ठीक है, तो लर्निंग एंड क्रिएटिंग, ये दो चीज़ का मैं बहुत ध्यान रखता हूँ, इसीलिए मैंने इस पॉइंट को सबसे ऊपर रखा है। इसको मैं बोलता हूँ बी एक्टिव। कुछ ना कुछ करते रहना। इसका मतलब ये नहीं है कुछ ना कुछ करते रहने का कि इधर गिलास इधर से उठा के उधर रख दिया, दरवाज़ा खुला है तो बंद कर दिया, वो उधर कोई कपड़ा टंगा हुआ उसको नीचे कर दिया, ये तो <clears throat> छोटी मोटी काम है, ये तो एक तरीके की बीमारी है। उधर से उठ के उधर बैठ गए, उधर टीवी चला लिया, फिर बंद कर दिया, फिर थोड़ा बाहर चले गए, बाहर देखा, फिर अंदर आ गए, ये सब this is not being active. Being active का मतलब है आपने कुछ ऐसा किया जिससे आपको फिजिकली, मेंटली, इमोशनली कुछ फ़ायदा हुआ। ऐसा आपने क्या किया है बिसाइड्स योर डेली वर्क। ठीक है, दूसरा पॉइंट है इसका, be aware of your strength, potential and your desires. आपको क्या क्या चाहिए, आप क्या करते हैं अच्छा और आप क्या कर सकते हैं, ये तीन चीज़ें आपको बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। एक छोटे बच्चे से लेके एक बुजुर्ग व्यक्ति तक आप में क्या क्या प्लस पॉइंट है, आपकी स्ट्रेंथ क्या है। जैसे मेरे को भी पूछे तो मैं बोलूँगा जी मैं Piano बजा सकता हूँ, मैं Piano सिखा सकता हूँ, ये मेरे को कॉन्फिडेंस है। कोई दूसरा व्यक्ति है, उसको मान लो वो कुछ लिखता है तो वो बोलेगा मैं कविता लिख सकता हूँ। और नहीं तो किसी को खाना बनाना आता है, वो बोलेगा हाँ जी मैं खाना बना सकता हूँ। ये चीज़ अगर मैं आपसे पूछूं तो आप में से लगभग 50% लोगों को सोचना पड़ेगा कि ऐ, मैं क्या करता हूँ, ज़रा सोच लूँ। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, एकदम आपको पता होना चाहिए। इसीलिए उसको आपको हो सकता है कॉपी में लिखना भी पड़े कई बार कि मैं किस चीज़ में अच्छा हूँ, क्या <laughs> क्या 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 मेरे को करना है, मतलब क्या क्या मैं कर सकता हूँ, मेरी क्या क्या प्लस पॉइंट्स हैं। इसको बोलते हैं स्ट्रेंथ। आपकी स्ट्रेंथ बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए, मैं उस इवन उसका रेशो क्लियर होना चाहिए कि मैं इस चीज़ को यहाँ तक कर सकता हूँ। उसके बाद आपकी पोटेंशियल, आप क्या क्या कर सकते हैं। मान लो फ्यूचर में कोई आप बिजनेस स्टार्ट करते हैं उसी स्ट्रेंथ को लेके, तो उसमें आपकी क्या, आप क्या क्या कर सकते हैं। आपका जो कलाकारी है उसको लेके, मान लो आप Tabla बजाते हैं बहुत अच्छा, तो फ्यूचर में आप क्या क्या कर सकते हैं वो भी आपके माइंड में बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि मैं ऐसे जाके ऐसे शो में प्ले कर सकता हूँ, मैं ऐसे ऐसे संगीत के साथ, जैज़ के साथ प्ले कर सकता हूँ, या मैं आ, कुछ भी, आप अगर किसी चीज़ में अच्छे हैं तो उस चीज़ में मैं ये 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 और बड़ा कर सकता हूँ। तो पोटेंशियल आपकी क्लियर होनी चाहिए, उसको भी हो सकता है आपको बुक में लिखना पड़े।
क्योंकि आंखों के सामने बिल्कुल ऐसे खाली धुंध में नहीं, आइडिया नहीं लगाना होता, बिल्कुल क्लियर होना होता है चीज़ों के बारे में, ये ये ये, दिस दिस दिस। और तीसरा कि आप फ्यूचर में क्या क्या चाहते हैं, आपको क्या क्या चाहिए। आपको एक बड़ी कार अगर चाहिए तो आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, मेरे को ये बड़ी कार चाहिए, मेरे को ये वाली गाड़ी चाहिए, ये पर्टिकुलर मॉडल चाहिए। हो सकता है आप अभी ना खरीद पाएँ, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि मुझे ये चाहिए। मतलब आप जो भी कुछ करेंगे उसके बाद आपको चाहिए क्या, what what do you expect, मतलब आपको क्या चाहिए उसके बाद, कितना कमाना। अगर मैं पैसा कमाना चाहता हूँ तो कितना कमाना चाहते हैं, उसके बाद आप उससे क्या करोगे, इन्वेस्टमेंट करोगे, क्या करोगे बताओ, घूमने जाओगे अपना। तो जो भी चीज़ है उसको भी आपको क्लियर होना चाहिए कि मेरे को ये चाहिए। तो ये चीज़ें जब क्लियर होती हैं तो आपके लाइफ में, आपकी फैमिली लाइफ में, आपकी बिजनेस लाइफ में, आपकी स्टूडेंट लाइफ में आप देखना आपको बहुत ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी चीज़ों में। आप एक बुक भी पढ़ोगे तो वो at the back of your mind वो आपको पता होगा मेरे को ये चीज़ चाहिए, इसके लिए मैं ये ऐसे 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 कर रहा हूँ, मैं ऐसा कर सकता हूँ, मैं ये कर पाऊँगा, इसीलिए मैं इस चीज़ को कर रहा हूँ। जो भी एक्शन आपका होगा वो उससे रिलेटेड होगा। उसके बाद जो भी कुछ आप आ, बहुत इजी पॉइंट है हेल्दी फूड, जो भी चीज़ आप खाते हैं, खाते टाइम थोड़ा सा ध्यान रखना है बस कि ये चीज़ मुझे, मेरे लिए, मेरी एज के हिसाब से ठीक है या नहीं है। वैसे तो आजकल थोड़ा आ, मुश्किल है चीज़ों को, अच्छी चीज़ों को ढूंढना, लेकिन कोई नहीं, थोड़ा अगर हम ध्यान रखें, खाते टाइम खाली हेल्दी फूड खाएं, थोड़ा सा एज के हिसाब से चलें, तो उससे आपकी लाइफ में बहुत फ़ायदा होता है। Just a simple point, healthy food. Again another simple point, exercise. और जैसे आज सुबह मैंने प्राणायाम किया, मुझे पता है मैंने 40 मिनट प्राणायाम किया, ठीक है। तो 40 मिनट प्राणायाम करना या yoga करना, आधा घंटा 40, अपना 40 मिनट yoga कर लिया, एक घंटा yoga कर लिया, या फिर बैडमिंटन खेल लिया, या वॉलीबॉल खेल लिया, या फुटबॉल खेल लिया, कुछ भी हम, या वॉक ही कर लिया, और कुछ नहीं तो वॉक कर लिया। तो एक्सरसाइज जब हमारे जीवन में आ जाती है तो एक फ्रेशनेस आती है। ऐसा नहीं है कि खाली बॉडी पे काम करता है। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस ये है, जब मैंने पिछले कुछ साल में लगभग 3-4 साल कंटिन्यू yoga किया, तो मेरा, मुझे ये सीखने को मिला कि योग करने से बॉडी से ज़्यादा हमारे माइंड पे बहुत शार्पनेस आती है, हमारा दिमाग बहुत उससे फ्रेश हो जाता है।
जिससे कि फ्रेश माइंड से फिर आप जो भी करोगे वो अच्छा ही करोगे, राइट। तो एक्सरसाइज, हेल्दी फूड दोनों को इंक्लूड करना है। नेक्स्ट पॉइंट है reading, जो मैं ऑलरेडी बोल चुका हूँ, तो इसको अलग से, लेकिन इसका ध्यान रखना है, कुछ ना कुछ सीखते रहना है, कोई ना कोई बुक आपके पास होनी चाहिए। अगर मैं अपनी बात करूँ तो मैं तो बुक्स मंगाता ज़्यादा हूँ और उसको <laughs> पढ़ते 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 इतनी सारी हो जाती है, फिर उसको ख़त्म करता हूँ, फिर दूसरी बुक्स मंगाता हूँ। तो कुछ ना कुछ पढ़ते रहना चाहिए। आजकल तो यूट्यूब है, उसमें अपना ऑडियो बुक बोलते हैं उसको, ऑडियो बुक आ जाती है, आप काम करते रहो, उसको कान में ध्यान से सुनते रहो। और मज़े की बात यह है, बड़ी बड़ी बुक्स को मेन मेन पॉइंट्स उन्होंने बना के दस पंद्रह मिनट के वीडियो में उन्होंने डाले हुए हैं, तो ये भी काफ़ी अच्छा पॉइंट है। उसके बाद है ये हेल्थ से रिलेटेड है, तीस मिनट का सनलाइट, थर्टी मिनट्स सनलाइट। अच्छा है कि आप छः बजे उठ जाएं, साढ़े छः बजे उठ जाएं, जितने बजे सुबह वाला जो सूरज होता है, सूरज के दर्शन करें और अपना आ, वहीं मैं तो उस, उसी में प्राणायाम करता हूँ सुबह सुबह सनलाइट के अंदर। अभी तो इतना मौसम गर्म गर्म भी नहीं है, तो तीस मिनट का सन सनलाइट बहुत ज़रूरी है, ख़ास तौर पे उनके लिए जो कमरे के अंदर ही रहते हैं ज़्यादातर टाइम, बाहर कम निकलते हैं। इससे कई सारी हमारी बीमारियां ठीक होती हैं। आप नेचुरोपैथ के पास जाएंगे तो आपको बोलेंगे भैया सूर्य के दर्शन किया करो, सनलाइट लिया करो। तो जो सुबह सुबह का सूरज होता है वो बहुत अच्छा होता है, वो लाइट सनलाइट कम से कम आधा घंटा आप ले सकते हो आराम से। ये वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा तो इसीलिए मैं एक काम करूँगा, बाकी के जो पॉइंट्स हैं मैं आगे काफ़ी सारे पॉइंट्स हैं तो धीरे धीरे आपके साथ मैं शेयर करूँगा। Thank you very much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।